देखो आज हम लोग POWERPOINT में सीखेंगे कार रेसिंग, ठीक है। POWERPOINT ओपन किए, सबसे पहले ब्लैंक पेज लेंगे हम लोग। कहाँ जाना होगा, लेआउट और यहाँ ब्लैंक। अब उसके बाद क्या करना है हम लोगों को कि यहाँ पर सबसे पहले तो सड़क बनाएंगे तब ना दौड़ेगा उसमें, है ना। तो सड़क बनाने के लिए पहले तुम लोगों को जाना होगा इंसर्ट में और शेप्स का इस्तेमाल करना होगा। शेप्स में ये ले लेते हैं और यहाँ पर इस टाइप का बना लेते हैं। इसको फिर कलर करेंगे फॉर्मेट में जाके, शेप फिल कलर हम लोग चेंज कर दिए। लाइन को हम लोग नहीं रखते हैं, आउटलाइन में जाके नो आउटलाइन, ठीक है, आउटलाइन हटा दिया यहाँ से। अब क्या करेंगे, यहाँ पर एक और काम करना है, वो है लाइन ले लेते हैं एक, ये वाला लाइन, और यहाँ पर देखो बीच में यहाँ पर रेड दिख रहा है तुम लोगों को, तो इसमें क्लिक करना और यहाँ पर इस दूसरे रेड पर आके छोड़ देना है। तो देखेंगे हम लोगों को एक लाइन मिलेगा, ठीक है। इस लाइन का कलर बदलने के लिए शेप आउटलाइन में जाना होगा। वेट में सबसे पहले, या फिर वाइट कर देते हैं, वाइट कर देंगे तो दिखने लगेगा इस तरह से। अब इसका आउटलाइन का मोटाई वेट से यहाँ पर बढ़ा दिया जाएगा, जितना भी ठीक लगे। आ, ये ठीक है, इसी को रखते हैं। अब इसका स्टाइल भी हम लोग थोड़ा चेंज करते हैं। इस स्टाइल चेंज करने के लिए क्या किया जाएगा, डैशेस में जाएंगे यहाँ पर और ये टूटा हुआ लाइन को हम लोग ले लेंगे। आया समझ में? तो लाइन को इस तरह से हम लोग चेंज करते हैं, ठीक है। अब फिर आगे क्या किया जाएगा कि अगर इसको हम क्लिक करके नीचे लाते हैं तो क्या हुआ, केवल लाइन आया, दोनों तो आया नहीं। तो हम लोग अंडू कर लेते हैं। अंडू का ऑप्शन ऊपर में भी है, यहाँ पर देखो ये है अंडू, नहीं तो कंट्रोल जेड भी प्रेस करके हम लोग अंडू कर सकते हैं। इसको दबाएंगे वापस आ जाएगा। अब क्या किया जाए, हम चाहते हैं ये जो सड़क बना हम लोगों का, ये जब भी कॉपी करें तो साथ में हो, या मूव करना चाहें इधर उधर करना चाहें तो साथ में हो, ठीक है। उसके लिए क्या किया जाएगा, यहाँ से ऐसे सेलेक्ट किया जाएगा तो दोनों सेलेक्ट हो जाएगा। कौन कौन, लाइन भी और पीछे का ये जो रेक्टेंगल है वो भी सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी देखो इसको क्लिक करोगे तो केवल ये सेलेक्ट हुआ, लाइन सेलेक्ट नहीं हुआ, जो कि यहाँ पर रेड वाला दिखा रहा है, रेड अभी नहीं है। ऐसे सेलेक्ट करने से बीच में रेड भी आ जाता है, देखो, ठीक है। तो ये ऐसे करके जब घेर दोगे तब क्या करना है, तुम लोगों को जाना है यहीं पर और राइट क्लिक करके यहाँ पर कर देना तुम लोग ग्रुप।
क्या करोगे, ग्रुप। ग्रुप करने से क्या होता है कि ये जो है अब एक साथ हो जाता है, जुड़ जाता है। तो अब जब इसको इधर उधर करोगे देखो तो साथ में जाएगा, चाहे लाइन को खींचो चाहे हम लोग रेक्टेंगल को खींचें। समझ में आया? अब बाकी जर सारे सॉफ्टवेयर में हम लोग जब इसको कॉपी करना होता है तो क्या करते हैं, कंट्रोल सी और कंट्रोल भी प्रेस करते हैं, कंट्रोल सी के साथ कंट्रोल भी प्रेस करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम लोग कंट्रोल डी प्रेस करेंगे। क्या करेंगे, कंट्रोल डी से क्या होगा, डायरेक्ट कॉपी होगा। देखो ध्यान से, दो बटन दबाने की जरूरत नहीं है, केवल कंट्रोल डी, कंट्रोल डी एक ही बार में हो गया, ठीक है। तो एक हाँ, कंट्रोल डी, डी से क्या होता है, डुप्लीकेट। तो ये जो है हम लोग इस तरह से देख रहे हैं, इसका डुप्लीकेट फाइल बन गया है। कोई दिक्कत है यहाँ तक? चलो, इतना काम हो जाने के बाद हम लोग आगे इसमें अब कार लाएंगे। कार कहाँ से लाएं, इंसर्ट और क्लिप आर्ट। कार यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर नहीं लिखा हुआ रहेगा तो सिलेक्ट करके कार लिख देना तुम लोग। उसके बाद गो जैसे ही प्रेस करोगे तो कार से रिलेटेड हर तरह का यहाँ पर पिक्चर नज़र आ जाएगा। तो कार से रिलेटेड हर, मतलब यहाँ तीन ही तरह का हम लोग देख रहे हैं पिक्चर। इसमें से हम लोग मान लो चुन लेते हैं इसको, और एक बार और इसमें दबा दिए, मान लीजिए दो कार आ गया ऐसे, इसको एक एक करके हम लोग ऐसे ऐसे रख दिए, ठीक है। अब हम लोग इसको भी ले लेते हैं, क्लिक किए, देखो ये भी आ गया। अब इसको भी साइड करके यहाँ पर हम लोग इस तरह रख देते हैं। यहाँ पर देखो इसमें जब कार लाए तो उसके साथ ये भी आ गया, देख रहे हो ना, उसके पीछे जो था बैकग्राउंड वो भी आ गया। हम चाहते हैं वो ना आए, तो उसके लिए क्या किया जाएगा, जब इस सब में कोई भी एडिटिंग करना होगा, क्लिप आर्ट में कुछ भी चेंज करना होता है तो राइट क्लिक किया जाता है उसी में, और यहाँ पर आता है ग्रुप में जाके अनग्रुप करोगे। क्या करोगे, अनग्रुप। अनग्रुप करने के बाद येस करना होगा। अब उसके बाद क्या होगा, जैसे ही तुम बाकी पीछे वाला बैकग्राउंड में अगर क्लिक करते हो तो ये अलग से सिलेक्ट होगा। देखो हो गया, ध्यान से देख रहे हो, बाहर भी सिलेक्शन है अंदर भी सिलेक्शन, ठीक है। तब क्या करो, अंदर यहाँ पर क्लिक करके डिलीट प्रेस कर दो, देखो पीछे का बैकग्राउंड गायब, ठीक है। अब क्या किया जाएगा, अब इसको भी हम लोग चेंज करते हैं, ये दोनों को। देखो यहाँ पर क्लिक किए, हम अगर इसका कार का कलर चेंज करना चाहें तो यहाँ क्लिक कर रहे हैं तो दोबारा हो रहा है क्लिक, नहीं हो रहा है, तो इसको भी वही काम करना होगा। क्या, राइट क्लिक करके, अच्छा एक बार यहाँ पर सही से अगर राइट क्लिक नहीं होता है तो ऐसे दिखता है, ठीक है। तो यहाँ राइट क्लिक करना अच्छे से, फिर ग्रुप में जाना, फिर यहाँ पर अनग्रुप कर देना और यस। अब देखो ये अंदर में क्लिक करने पर फिर सिलेक्ट हो रहा है। उसके बाद क्या करोगे, फिर जाओगे फॉर्मेट में और यहाँ पर कलर शेप फिल में जाके चेंज कर देना। देखो कलर चेंज हो गया। उसके बाद मान लो इसका हेलमेट का कलर भी चेंज करना चाहो तो हेलमेट में भी क्लिक करो और यहाँ पर भी मान लो ऐसे दबा दिए, देखो ठीक है। इसको तो रहने देते हैं हम लोग, सबका अलग अलग कलर भी हो गया है, ठीक है। तो अब ये तीनों में हम लोग कैसे चेंज किए वो तुम लोगों को पता चल गया होगा अच्छे से, है ना। जब भी कोई क्लिप आर्ट लाते हैं तो उसमें हम लोग और भी चेंजिंग कर सकते हैं। तो वो सब चेंजेस हम लोग यहाँ पर राइट क्लिक करके ग्रुप में जाके अनग्रुप करके कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो इसका काम अब ख़त्म है। अब तुम लोग जाओगे एनिमेशन लाने के लिए। एनिमेशन में जाके पहले तो कस्टम एनिमेशन करो, ठीक है। उसके बाद देखो अभी काम नहीं कर रहा है, क्यों? हाँ, ये कोई चीज़ को सेलेक्ट नहीं किए हैं हम लोग। तब क्या किया जाए, इन तीनों को एक साथ सेलेक्ट करोगे। क्या करोगे, देखो कैसे सेलेक्ट किए, ऐसे करके घेर देना, तीनों तीनों घेरा जाना चाहिए। अब उसके बाद जब हम लोग जाएंगे, देखो तीनों में सिलेक्शन दिख भी रहा है। उसके बाद जाओगे ऐड इफेक्ट, फिर एंट्रेंस कर देना सबसे पहले। मान लो ये आएगा ग्रो एंड टर्न, देखते हैं, ये देखो आया, ठीक है। ये अच्छा लगा तो ले लो। फिर हम लोग जाएंगे, मान लो यहाँ पर आ, इसको दौड़ाना है अगर, तो हम लोग अभी मोशन पाथ में हम लोग क्लिक करते हैं, ठीक है। पहले क्या करेंगे हम लोग मोशन पाथ, फिर यहाँ पर देखो किधर मोशन करना है, मतलब गति करना है, वो यहाँ पर बताता है। तो हम लोग किसी को भी ले सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर जाना तुम लोग ड्रॉ कस्टम पाथ, मतलब अपने हिसाब से तुम लोग खींचना चाहो तो यहाँ दबा सकते हो ड्रॉ कस्टम पाथ। फिर यहाँ लाइन में क्लिक कर देना। लाइन में क्लिक करके हम लोग किसी भी कार में क्लिक करेंगे और क्लिक करके एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ऐसे करके देखो खींच दिए इधर, अब छोड़ देंगे तो जिधर खींचेंगे उधर ही वो तीनों कार दौड़ने लगेगा, ठीक है। तो जैसे खींचे लाइन को वैसे ही वो दौड़ा, तीनों का तीनों, तीनों का तीनों क्यों दौड़ा, क्योंकि तीनों सेलेक्ट था। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, प्ले करके चेक करेंगे तो देखो पहले तो आया था, उसके बाद दौड़ा था। अब जीता कौन, तो सब तो एक ही स्पीड में है, तो एक ही स्पीड में है तो तीनों तो एक ही बार पहुंचेगा, तो ऐसे में कोई नहीं जीतेगा, ठीक है। तो दौड़ाए किस में हम लोग, पहला वाला में कि दूसरा वाला में, पहले ये बताओ। एनिमेशन जो डाले थे हम लोग, पहला वाला में क्या हुआ था, इसमें राउंड होके आया था घूमते हुए, ग्रो एंड टर्न। दूसरा वाला में क्या हुआ, मोशन दिए हम लोग, गति दिए, तो दूसरा वाला में ना गति दिए हैं, दूसरा वाला में भागा है। तो हम लोग दो नंबर वाले में क्लिक करेंगे, किसको जिताना चाहते हो बताओ, दो नंबर। चलो ये रेसिंग कार को जिताना चाहते हो तो इसी में दो नंबर में क्लिक कर देना। दो नंबर में जैसे ही क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पर आ गया स्पीड। ऐसे सभी में आएगा, दो नंबर दबाओगे तो सभी में लिखाएगा वही चीज़। क्या लिखाया देखो, इसमें स्पीड मीडियम, इसमें भी मीडियम, इसमें भी मीडियम, तीनों मीडियम है ना, इसीलिए तीनों एक साथ जा रहा है। अब तुम क्या करो, यहाँ दो नंबर में क्लिक करके स्पीड को यहाँ पर फास्ट कर दो। क्या करोगे, फास्ट, तो ये स्पीड में भागेगा। फिर इसको क्लिक करके उसके मीडियम तो है ही पहले से सेलेक्ट, इसको कर दो स्लो, तो ये धीरे धीरे जाएगा। ठीक है, अब क्या किया जाए, प्ले करके चेक करो। देखो आया तो सही लेकिन भागा ऐसे। बस दो नंबर में क्लिक करके क्या करोगे, स्पीड को यहाँ पर से चेंज कर देना तीनों का। देखो इसमें क्या लिखा रहा है, स्लो किए ना हम, इसमें क्या किए थे फास्ट, और इसमें तीनों का अलग अलग था, इसीलिए तीनों एक साथ गया तो सही लेकिन पहुंचा अलग अलग। देखो फिर से हम लोग जीतेंगे, मतलब ये जीता ना, तो जो जीता वहाँ पर हम लोग लिख देते हैं विनर। तो फिर होम इंसर्ट में जाना, वर्ड आर्ट ले लेना, यहाँ पर कोई भी चुन लेना, मान लो इसी को ले लेते हैं या फिर इसको ले लेते हैं, और यहाँ पर लिख देते हैं। और उसके बाद क्या करो, इसको सेलेक्ट करके इसमें रखो, और फिर यहाँ पर क्या किया जाएगा, इसमें भी एनिमेशन डाल देते हैं, एंट्रेंस बाउंस, बाउंस ले लेते हैं ऐसे। ठीक है, फिर देखो प्ले करके आया समझ में। बस अब चलो कर। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा और आप अगर चाहते हैं कि आप इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो बराबर देखते रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे हम जब भी इस तरह के एजुकेशनल वीडियो अपने चैनल पे डालेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप उस वीडियो को देख के अपना ज्ञान अर्जन कर सकते हैं। आप, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं, और अगर कुछ और आपको अगर कुछ जानना है तो आप हमें कमेंट करके बताएं, हम उसका वीडियो ज़रूर लाएंगे। और लाइक करें, सब्सक्राइब करके आप इसको शेयर भी कर सकते हैं।